नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, UPSSSC PET की 15 अक्टूबर 2022 को होने वाली शिफ्ट टू की परीक्षा का आज हम लोग डिस्कशन करने आए हैं। इसमें हम लोग ये देखेंगे कि प्रत्येक प्रश्न का सही उत्तर क्या है, उसका केवल जो आंसर की है वो तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन उसका जो SOLUTION है कि वो आंसर कैसे आया, इसको हम लोग अपने सेपरेट वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। आज हम लोग शॉर्ट से वीडियो में जल्दी से ये देख लेते हैं कि किस प्रश्न का कौन सा उत्तर सही है। ये आपके इस लिहाज से तो इम्पॉर्टेंट है ही कि आप जो शिफ्ट टू वाले अभी पेपर दे के आए हैं उसका आप लोग इससे मिलान कर सकते हैं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। उसके साथ ही ये इस लिहाज से भी इम्पॉर्टेंट है कि अभी जो कल के दो शिफ्ट के पेपर बाकी हैं तो वो इसमें से काफ़ी कुछ देख सकते हैं कि किस तरह का पेपर आया है और उनका पेपर किस लेवल का आने की संभावना है। इसके साथ ही कौन-कौन से टॉपिक्स से प्रश्न बार-बार आ रहे हैं। तो चलिए अपना हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि 1930 में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू करने का कारण था। इसमें देखिए, इसके वैसे तो तीनों ही कारण वो काफ़ी हद तक जायज़ लग रहे हैं, लेकिन इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो सी है, नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च। इसमें देखिए अलग-अलग जो इसके अलग-अलग जो भी सेट्स हैं उनमें अगर देखा जाए तो सब में ऑप्शंस जो है वो चेंज कर दिए हैं। मतलब ए बी सी डी, ये ज़रूरी नहीं है कि आपका जो ए सेट में हो वही बी सेट में भी हो, तो इसलिए आप वो ना देख के सीधा इसका जो प्रश्न का उत्तर है वो देखिएगा कि नमक कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च। उसके बाद देखिए सेकंड पे अगर हम लोग देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का परिणाम था तो ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश काउंट में हस्तांतरित कर दिया है। ये इसका सबसे महत्वपूर्ण जो है इसका परिणाम देखने को मिलता है हमें, क्योंकि बाकी भी इसमें हैं सब काफ़ी हद तक सही हैं, पर इसका ये सबसे इम्पोर्टेंट जो दिखता है वो यही वाला दिखता है। उसके बाद देखिए हम लोग तीसरे प्रश्न पे आते हैं। तीसरे प्रश्न में है कि पृथ्वी का सबसे बड़ा अंतःस्थलीय जल निकाय, तो ये आपका कैस्पियन सागर, ठीक है। चौथा प्रश्न की बात करें तो कौन स्वतंत्र भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल था, तो ये आपको पता है, इसका ऑप्शन सी, सी राजगोपालाचारी हैं। उसके बाद देखिए पांचवा कि किस अधिनियम को बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया, सुबह वाले शिफ्ट में पूछा गया तो सिंध को, वो भी भारत सरकार अधिनियम 1935 से था और ये भी 1935 से ही था। तो चलिए इसके बाद देखिए आप आगे के लिए ध्यान रखिएगा कि 1935 वाला अधिनियम आप अभी इसको रिवाइज कर लीजिए क्योंकि आपके नेक्स्ट शिफ्ट के लिए ये इम्पोर्टेंट हो सकता है। इसके बाद देखिए भारत को ब्रिटिश नियंत्रण से मुक्त करने के लिए आईएनए का गठन, तो इसमें मोहन सिंह इसका राइट आंसर होना चाहिए।
इसके बाद देखिए सागौन के जंगल भारत में किस राज्य में पाए जाते हैं? तो ये सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। आठवें का देखें कि सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है और कई दिनों तक लगातार जारी रहती है, इसे मानसून का प्रस्फोट, प्रस्फुटन या फटना कहते हैं, बर्स्ट ऑफ मानसून। उसके बाद देखिए जीएमटी का पूर्ण रूप जीएमटी से सुबह वाले में पूछा गया था, इस समय पूछा गया ग्रीनविच मीन टाइम। तो काफ़ी हद तक ये प्रश्न एक दूसरे से मैचिंग के आते हैं। जो लोग नेक्स्ट नेक्स्ट जो शिफ्ट में परीक्षा हैं वो लोग ज़रूर से इस प्रश्न पत्र को देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए कि प्रति हज़ार लोगों पर जीवित जन्मों की वार्षिक संख्या को किस नाम से जाना है, मेरे हिसाब से इसका क्रूड बर्थ रेट होना चाहिए, इसका राइट आंसर। ये देखिए ग्यारह ग्यारहवां जो है प्रश्न, उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने प्रमुख निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? चौदह का किया गया। उन्नीस सौ अस्सी में बाकी छः का किया गया था, पर यहाँ पे चौदह का किया गया है। उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के बाद उद्योग विशेष रूप से सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित थे, तो परमाणु ऊर्जा उत्पादन जो है ये निजी क्षेत्र को नहीं दिया गया, ये अभी भी ये सार्वजनिक क्षेत्र के लिए रखा गया था। उसके बाद देखिए योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष श्री मोंटेक सिंह अहलूवालिया थे। कौन सा क्षेत्र भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता है? नियोक्ता की अगर बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र है। निम्नलिखित में से किस राज्य को हरित क्रांति के लिए भारत में आरंभ स्थल, तो आरंभ स्थल देखिए पंजाब हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद अगर हम लोग सोलहवें पे आए कि अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण, आपको पता है कि अनुच्छेद 29 है। बयालीसवें संशोधन के माध्यम से डीपीएसपी कौन सा जोड़ा गया, तो इसमें देखिए ये इसका समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता ये जोड़ा गया था। उसके बाद अगर हम लोग आते हैं कि कौन से मौलिक कर्तव्य हैं, तो इसमें सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, भारत की संप्रभुता, ये सभी मौलिक कर्तव्य हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी ए। उन्नीस पे आते हैं, उन्नीस में सभी अम्लों में समान तत्व है, तो ये हाइड्रोजन हो जाएगा इसका। बीसवां, नॉन स्टिक खाना पकाने के बर्तन से लेपित होते हैं, ये टेफ्लॉन से होते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। अनुच्छेद 245 के अनुसार संसद का कार्य क्या है, तो कानून बनाना, यह अनुच्छेद 245 में दिया हुआ है। सरकारिया आयोग, इसके लिए हम लोग आपको ट्रिक्स भी बताए थे और साथ में पढ़ाए भी थे, कई बार पूछा गया है, केंद्र और राज्य संबंध से रिलेटेड है। प्रकाश वर्ष अगेन कई बार पूछा गया, इसका भी आंसर तारकीय दूरी, तारों के मध्य की दूरी को ज्ञात करने के लिए। उसके बाद देखिए तो जब हम लोग ट्वेंटी फोर ये मैथ्स के प्रश्न देखते हैं, मैथ्स का भी प्रश्न जो है वो लगभग वैसा ही आया जैसा कि आपको बताया गया था कि इस टाइप का आएगा। तो इसमें देखिए चौबीस का ए आंसर सही है सेवन पॉइंट नाइन। फिर ट्वेंटी फिफ्थ का देखें तो ट्वेंटी फिफ्थ का बी सही आ रहा है। ट्वेंटी सिक्स में देखिए सबसे बुद्धिमान स्तनधारी है तो ये डॉल्फिन हो जाएगा। ट्वेंटी सेवेंथ की अगर बात करें तो पौधों का विकास प्रकाश की गुणवत्ता, मात्रा और अवधि तीनों से प्रभावित होता है।
उसके बाद ट्वेंटी एट्थ का देखें तो इनमें से कौन सा सबसे बड़ा है। अगर ट्वेंटी एट की बात करें तो इसका जो डी आंसर है ग्यारह बटे तेरह, ये इसका सबसे बड़ा है, आप डिवाइड करके इसको देख सकते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ की बात करें, ट्वेंटी नाइन्थ में देखिए बी ऑप्शन इसका एकदम सही है। थर्टी की बात करें तो थर्टी बहुत इजी प्रश्न था, इसमें केवल एवरेज निकालना था और इसका देखिए ए जो है इसका उत्तर सही है। स्थावर का विलोम शब्द जंगम होता है। बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए, इसका मतलब होता है भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए। स्वल्प का संधि विच्छेद सुधन अल्प, ये छोटा सु ये बनेगा। उसके बाद इति, इति का मतलब होता है समाप्ति, तो ये जो है इसका बी सही हो जाएगा आंसर। ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, बहुत आसान था। उसके बाद देखें थर्टी सिक्स का देखते हैं, थर्टी सिक्स का ये हो जाएगा thank you card C. Thirty seventh का सी हो जाएगा, अगेन ये नो इसका। थर्टी एट का टेम का डोसाइल हो जाएगा सिनोनिम। एंटोनिम ऑफ रैपिड हो जाएगा बी टार्डी। इसके बाद one who is indifferent to pleasure and pain, ये हो जाएगा बी इसका स्टोइक, ये बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए फोर्टी वन पे आ, फोर्टी फर्स्ट पे आते हैं तो फोर्टी फर्स्ट में ये बेटा इसका सही हो जाएगा आंसर। फोर्टी सेकेंड में अगर बात करें तो इसका सी जो है ऑप्शन, कथन दो कारण है और कथन एक इसका प्रभाव है, ठीक है। फोर्टी थ्री पे अगर फोर्टी थर्ड पे आते हैं तो भारत गौरव पर्यटक ट्रेन ये आपको कराया गया था, ये भारत और नेपाल के मध्य है। उसके बाद भारत में दोनों देशों के बीच मजबूत दीर्घकालिक साझेदारी के लिए ये इसका आंसर नेपाल हो जाएगा सी। पैंतालीसवां इसका देखिए तो ये फोर्टी फिफ्थ का आंसर हो जाएगा आपका सी तीन सौ एक। फोर्टी सिक्स्थ का आंसर डी हो जाएगा शुक्रवार। ये किस तरह से ये आंसर निकल रहे हैं तो इसका जो भी सॉल्यूशन होगा वो आपको अलग से एक वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। अभी हम लोग केवल आंसर की बता रहे हैं ताकि ये जल्दी से आप लोग जो नेक्स्ट शिफ्ट वाले हैं वो भी इसको अपने हिसाब से बिना टाइम वेस्ट किए इसको रिवाइज कर सकें। उसके बाद देखिए कि इसका आंसर अगर फोर्टी सेवेंथ का देखें तो फोर्टी सेवेंथ का आंसर जो है इसका बी सही आंसर है। फोर्टी एट्थ का आंसर देखें, काशी यात्रा Karnataka, Commonwealth diplomatic academy programme UK, Bharat और यूके ने मिलके। फिर उसके बाद आईएएफ के हेलीकॉप्टर के साथ इसमें देखिए भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड इसका सही है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, भारतीय राज्य ने नारी को नमन, नारी को नमन ये जो है नई योजना हिमाचल प्रदेश की है।
उसके बाद हम लोग फिफ्टी सेकेंड पे आ जाते हैं कि संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम ये वाराणसी में है। India's booming gig and platform economy, ये देखिए नीति आयोग की एक रिपोर्ट जारी की गई थी। कौन सी राज्य सरकार सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट, ये अपना उत्तर प्रदेश। उसके बाद देखिए हम लोग आते हैं कि सब भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बताया गया था आपको, लक्षद्वीप, काफ़ी आसान प्रश्न है। उसके बाद छात्र पारिस्थितिकी के लिए एक नया डिजिटल प्लेटफॉर्म कैंपस पावर, तो इसका देखिए आईसीआईसीआई बैंक है। उसके बाद देखते हैं भारत के कितने राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं, पाँच राज्य, ये आपको बताया गया था। कौन सा देश पोलैंड की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है, ज़्लॉटी है, ज़्लॉटी पोलैंड की राष्ट्रीय मुद्रा है। उत्तर प्रदेश का एक लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य है, देखिए नौटंकी सुबह वाले में आया था और शाम वाले में कथक आया है, तो काफ़ी हद तक मिलता जुलता ही आता है। किसके पास लोकसभा सत्र को स्थगित करने की शक्ति है, इसमें हम लोग जो इसका इंग्लिश वर्जन देखेंगे तो प्रोरोग, उससे ज़्यादा स्थिति क्लियर हो जा रही है, तो ये हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। उसके बाद देखिए अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस आसान है, दो अक्टूबर। वास्को डिगामा का मकबरा ये जो है कोच्चि केरल में, और कहीं तो इनका जाना ही नहीं हो पाया था, कोच्चि केरल में ही है। थॉमस कप देखिए तो थॉमस कप का बैडमिंटन हो जाएगा राइट आंसर, बहुत आसान है। Wings of fire again very easy question. Global warming देखिए सुबह वाले में भी आया था, ग्लोबल वार्मिंग में देखें तो समुद्र के स्तर में वृद्धि भी होती है, तटीय रेखा में परिवर्तन होता है, फसल पैटर्न परिवर्तन होता है, इस प्रकार से इसका आंसर ए हो जाएगा ये सभी। उसके बाद देखिए हम लोग हिंदी गद्यांश पे आ जाते हैं। हिंदी गद्यांश में अगर बात करें तो सिक्सटी सिक्स जो है प्रश्न, सिक्सटी सिक्स का बी सही हो जाएगा। सिक्सटी सेवेंथ का अगर हम लोग बात करें, सिक्सटी सेवेंथ का डी सही हो जाएगा। सिक्सटी एट्थ का अगर हम लोग बात करें, सिक्सटी एट्थ का ए सही हो जाएगा। सिक्सटी नाइन्थ का बी सही हो जाएगा। और सेवेंटी का देखेंगे तो सेवेंटी का डी सही है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी वन का, सेवेंटी फर्स्ट का अगर हम लोग आंसर देखेंगे तो सेवेंटी फर्स्ट का डी आंसर समझ में आ रहा है। उसके बाद सेवेंटी सेकेंड का देखेंगे तो ये है अगेन डी आंसर। सेवेंटी थर्ड का ए आंसर सही है। सेवेंटी फोर्थ का अगर देखेंगे तो सेवेंटी फोर्थ में आपका बी आंसर ही सही है और सेवेंटी फिफ्थ का आंसर जो है वो सी सही है।
देखिए ये ज़्यादातर लोगों ने वैसे इसमें कर ही लिया होगा और आसान सा ही था ये गद्यांश। उसके बाद देखते हैं ये हम लोग 76 देखेंगे, जो डीआई वाला पोर्शन है इसके जो 20 नंबर का है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि 76 का जो है उसका हमारा आंसर आ रहा है ए, जिला ई। ये सब कैसे आ रहा है आंसर ये आपको सारा अलग से सॉल्व करा दिया जाएगा, पर अभी हम लोग केवल जल्दी से इसका आंसर्स देख लेंगे बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। 77 का देखेंगे तो 77 का सी सही है 2012। 78 का देखेंगे तो ये डी सही है यहाँ पे 2014, ठीक है। 79 का देखेंगे, 79 में इसका बी आंसर सही आ रहा है ज़िला ए। और 80 का अगर देखेंगे हम लोग तो 80 का आंसर जो है वो डी सही है 88.54। उसके बाद देखिए 81 का देखेंगे, 81 का आंसर जो है वो ए सही आ रहा है। 82 का आंसर सी सही आ रहा है। 83 का अगर आंसर देखें तो 83 का आंसर जो है वो बी सही आ रहा है यानी 144। 84 का आंसर जो है वो आपका डी सही आ रहा है यानी 118। और उसके बाद अगर हम लोग 85 का आंसर देखेंगे तो ये आंसर ही 85 है सी, ठीक है। उसके बाद हम लोग 86 पे आते हैं। 86 में देखिए तो 86 का आंसर जो है वो सी सही आ रहा है पहले 86, अगेन ये 86 का 86% ठीक है। 87 पे अगर हम लोग आते हैं तो 87 का ए सही है 12.78%। उसके बाद 88 का अगर देखेंगे, 88 का आंसर जो है वो बी सही आ रहा है दो लाख, दो लाख। 89th का अगर बात करें तो 89th में ये सी सही आ रहा है 35%। और नाइन्टीथ की, नाइन्टीथ की अगर बात करें नब्बेवें प्रश्न की, तो उसमें आपका ए सही आ रहा है बहत्तर लाख पचास हज़ार। उसके बाद देखिए इक्यानवे का अगर बात करें तो इक्यानवे में हम लोग देखते हैं कि इसका सी आंसर सही है forty five is to sixty eight. बानवे की अगर बात करें तो बानवे में हम लोग देखते हैं जो नाइन्टी सेकेंड था उसमें ए आंसर ठीक है fifteen is to seventeen. Ninety third में ये दिखता है डी आंसर 260 करोड़। नाइन्टी फोर्थ में डी है अगेन ये आपका है 102 करोड़। और नाइन्टी फिफ्थ का आंसर जो है वो अगेन आपका बी हो गया। देखिए सारे प्रश्नों को हमने जल्दी से इसको सॉल्व करके और उसके बाद आपको बता रहे हैं ताकि अभी बहुत ज़्यादा इसमें समय लग जाएगा अगर मैं इसको सॉल्व करके अभी बताने लगूंगा। कुछ लोगों की डिमांड रहती है कि उनको केवल आंसर्स देखने हैं तो वो इसको देख सकते हैं। उसके बाद जो अलग से पूरी सॉल्यूशन की आंसर आया कैसे, उस पर हम अलग से वीडियो ले आएंगे, तो उससे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फिर भी आपको अगर कोई डाउट इसमें लग रहा है तो वो आप अलग से कमेंट बॉक्स में हमें इसका बता दीजिएगा कि आपको इस इस प्रश्न में डाउट लग रहा है। फिलहाल देखिए नाइन्टी सिक्स का जजिया फिर से लगाने वाले मुगल शासक औरंगजेब। अंग्रेजों द्वारा शुरू किया गया सबसे महत्वपूर्ण योगदान अगर देखा जाए तो रेलवे। पंचतंत्र की कथाएं, बहुत आसान प्रश्न। गौतम बुद्ध ने सारनाथ में पहला उपदेश दिया। इसमें देखिए ये भी जो है पहली बार आ, पहले वाले शिफ्ट में भी पूछा गया था इसी से रिलेटेड कि ये कहाँ पर बौद्ध संगीति हुई। और यहाँ पर भी देखिए धर्मचक्र प्रवर्तन मुद्रा, इसमें देखिए हम लोग ने अलग से भी जो रोज़ का डोज हमारा प्रोग्राम था उसमें हम लोग ये सारी चीज़ें करवाए थे और इसको साथ ही याद करने का तरीका भी बताए थे। अगर आपने वो देखा होगा तो ये सारे प्रश्न आपके बहुत आसानी से हो रहे होंगे। तो चलिए उसके बाद देखते हैं किस शासक के दरबारी कवि हरिषेण थे। तो बहुत ही आसान सा इसका आंसर है समुद्रगुप्त। तो इस तरीके से ये हमारा आज की जो आंसर की है वो कंप्लीट होती है। इसका सॉल्यूशन का वीडियो जल्दी ही हम लोग ला रहे होंगे। फिलहाल अभी जो आगे के दोनों शिफ्ट वाले हैं वो इस पर ध्यान दें। इस पेपर में जो जो टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं उसी टॉपिक को एक बार फिर से रिवाइज कर लें ताकि उससे मिलते जुलते प्रश्न भी पूछे जाने की संभावना होती है पेपर में। फिलहाल हम लोग अपने वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।